Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो काफ़ी बड़ी वैकेंसी की बात करने वाले हैं आज हम, सभी के लिए, ऑल इंडिया के लिए, और फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं। साथ में ICMR के अंदर वैकेंसी है, इंटरव्यू आपका ऑनलाइन होगा, सैलरी काफ़ी अच्छी मिलेगी। इससे पहले भी काफ़ी बच्चे सेलेक्ट हुए हैं ICMR रिसर्च असिस्टेंट में, तो इस बार आपका मौका है, तो वीडियो कंप्लीट देख लेना। तो बात करते हैं ICMR vacancies की। जो पहला नोटिफिकेशन, उसके बाद में तीन नोटिफिकेशन है, तीनों कवर करेंगे, लास्ट तक देख लेना कैसे अप्लाई करना है, क्या चीज़ है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गई है, पहले नोटिफिकेशन जिसकी बात कर रहे हैं हम, last date tenth of Jan, दस जनवरी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की। और पांच साइट्स पे आपकी जॉब लोकेशन रही, इसमें से किसी एक में आपको जॉब मिलने वाली है। PGI Chandigarh, Maulana Azad medical college Delhi, Shri Avitam Thirunal hospital Thiruvananthapuram और Ramcharan institute of higher education Chennai, Datta Meghe institute of medical science Wardha Maharashtra. इन पांच में से किसी एक में क्या लिखा है, candidate will be selected to work at selected sites, preference will be given for local candidate. अगर इन सिटीज़ से आप आते हो तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी, अगर नहीं भी आते तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, आप आराम से ICMR में ज्वाइनिंग आपको मिल जाती है, ठीक है। जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होंगे, only short listed candidate will be called for online interview. जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनका ऑनलाइन इंटरव्यू इसमें लिया जाएगा। और सीनियर रिसर्च फेलो की जॉब है, पांच पोस्ट इन्होंने रखी हुई हैं, ठीक है, एक हर एक साइट के लिए एक पोस्ट है। और सैलरी काफ़ी अच्छी है, forty four thousand four hundred fifty रुपये, चौवालीस हज़ार चार सौ पचास रुपये सैलरी मिलेगी आपको इसमें। आपने अपना मास्टर्स कराओ सोशल साइंसेज से। सोशल साइंसेज में psychology, economics, history, pol science, geography, जो भी सब्जेक्ट आते हैं सभी आते हैं। आप चाहो तो गूगल कर लेना कौन कौन सब्जेक्ट आते हैं सोशल साइंसेज में, वो सभी फॉर्म भर पाएंगे। साथ में अगर आपने अपना msw कराया तो फॉर्म फिल कर पाओगे। Masters in anthropology, demography, masters in public health करिए तो फॉर्म फिल कर पाओगे। और साथ में दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए आपको मास्टर्स के साथ। अभी फ्रेशर्स के लिए भी आएंगी, रुक जाना, ठीक है। मास्टर्स के साथ टू ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए in the field of health research, NGOs, किसी में भी है चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहेगी फॉर्म भरने की थर्टी फाइव ईयर, और ड्यूरेशन रहेगी प्रोजेक्ट की आपकी एट मंथ। उसके बाद रिन्यूअल होगी नहीं होगी उसके बाद अभी कर लेते हैं। और अगली पोस्ट जो है वो आपकी मेडिकल सोशल वर्कर, काफ़ी टाइम बाद msw की पोस्ट आई है फ्रेशर्स के लिए। पांच पोस्ट है msw की, हर एक साइट्स के लिए एक पोस्ट होगी। ओबीसी की दो हैं, जनरल की दो हैं, एससी की एक है। अब जो एसटी की नहीं है तो वो जनरल में अप्लाई कर सकता है। One post for above mention site, thirty two thousand salary per month आपको मिलेगी। आप तो अपना ग्रेजुएशन कराओ सोशल वर्क में तो आप फॉर्म भर पाएंगे। ग्रेजुएशन के साथ फाइव ईयर का एक्सपीरियंस आपको चाहिए। अगर आपने msw करा है तो आप फ्रेशर भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। अगर मास्टर msw करा है तो कोई नीड नहीं है आपको एक्सपीरियंस की, आप फ्रेशर भी फॉर्म फिल कर सकते हो msw मेडिकल सोशल वर्कर के लिए। काफ़ी अच्छी ये जॉब आपकी रहेगी। Thirty year maximum age limit रहेगी आपकी और एट मंथ का आपका ये ड्यूरेशन रहने वाला है। अब क्या लिखा है, आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा, साफ साफ लिखा है। अगर आप S C S T O B C में आते हो तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर जैसे तीस साल एज है तो thirty five S C S T और थर्टी थ्री ओ बी सी वाले फॉर्म फिल कर सकते हैं।
और आपका फॉर्म जो है वो शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। नो कोई टी ए डी आपको होगा नहीं कि अटेंडिंग करना नहीं है, ऑनलाइन ही आपको इंटरव्यू होना, टी ए डी के बाद कोई है ही नहीं इसमें वैसे भी, बस इन्होंने लिख दिया है टी ए डी आपको मिलेगा। और आपको kindly note the link for applying online, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, ये इसका लिंक है, इसको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जाके क्लिक कर लेना, लिंक से अप्लाई कर लेना, ठीक है। यहाँ लिंक दे रखा है, इस पर जाके आपको अप्लाई करना है, साफ साफ लिखा हुआ है। अब बात करते हैं अगली प्रोजेक्ट की। अगला प्रोजेक्ट बहुत खास प्रोजेक्ट है जिसमें आपको अप्लाई करना चाहिए। देखो क्या है, national centre for assistive health technology ICMR का फ्रंट प्रोजेक्ट है, बट जॉब आपकी रहेगी एम्स न्यू दिल्ली में। सीनियर रिसर्च की पोस्ट है, दस पोस्ट है total. Senior research fellow S R F up to ten position in N A N C H C AIIMS New Delhi में आपका काम रहेगा इसके अंदर। और ICMR का फंडेड प्रोजेक्ट ये है जो I T I I T Delhi के साथ कोलैब होकर चलेगा। तो आपकी जॉब वगैरह क्या रहेगी आप देख लेना। रिसर्च फेलो की जॉब है तो आपको रिसर्च करनी ही पड़ेगी। ड्यूरेशन आपका वन ईयर रहेगा, जो आपका स्टार्ट होगा फरवरी 2023 से, जो आपकी फुल टाइम रहने वाली है। आपकी मैक्सिमम एज लिमिट इस जॉब के लिए 35 ईयर होनी चाहिए। और क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, आपने अपने एमएससी की हो लाइफ साइंस से तो फॉर्म फिल कर पाओगे। एम मास्टर्स करा सोशल साइंसेस से, यानी कि साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, पोल साइंस, वही हिंदी, हिस्ट्री और जितने भी सब्जेक्ट आते हैं सोशल साइंसेज में, उनसे अगर मास्टर्स करा तो फॉर्म फिल कर पाओगे। अगर msw कराया तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो, ठीक है। और साथ में आपको इसके साथ टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए in the field of research वगैरह में, टू ईयर का एक्सपीरियंस आपको चाहिए इसके अंदर, ठीक है। अगर एम बी बी एस वगैरह कराया तो FRESHERS ELIGIBLE है, बट मास्टर्स कराया psychology, sociology, pol science, social work में करा है तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए। नहीं है तो बनवा लेना, फरवरी बहुत दूर है, बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। काफ़ी बच्चे बना के जाते भी एक्सपीरियंस उनका हो भी जाता है, ठीक है। थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी मिलेगी और twenty seven percent H R A मिलेगा। सबसे मेन बात होती है एच आर ए की, हाउस रेंट अलाउंस आपको ट्वेंटी सेवन परसेंट मिलेगा, plus twenty five thousand, thirty five thousand salary मिलेगी, ठीक है। अब ये लिंक है, इस पर जाके आपको अप्लाई करना है। लास्ट डेट अप्लाई करनी है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। और क्या लिखा है, short listed candidate will be interviewed in the month of February two zero two no T A D A, offline interview होंगे। और कोई भी क्वेरी होगी तो इस नंबर, इस ईमेल आईडी पर आप पूछ सकते हो। एम्स के अंदर आपको काम करना है, काफ़ी रेप्यूटेड जॉब आपके लिए हो जाती है ये, ठीक है। अब बात करते हैं अगली पोस्ट की। आ, ये जो आपकी आई है ये भी ICMR का प्रोजेक्ट है, Manipal academy of higher education की तरफ से रिसर्च असिस्टेंट की पोस्ट आपके लिए निकली है। आपने अपना मास्टर्स कराओ पब्लिक हेल्थ में, msw कराओ, मास्टर्स इन नर्सिंग करी हो तो फॉर्म फिल कर सकते हो, एक्सपीरियंस की नीड नहीं है। बट यहाँ पर आपको कन्नड़ लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज बोथ आनी चाहिए। ड्यूरेशन आपको वन ईयर का रहेगा, सैलरी आपकी थर्टी वन थाउजेंड आपकी रहेगी। आपको क्या है, अपना सीवी भेजना है मेंशन ईमेल आईडी पर। ये ईमेल आईडी यहाँ पर है, क्या लिखा है, कैंडिडेट पोजिंग रिक्वेस्ट क्वालिफिकेशन में send detail CV in the copy of certificate. और सीवी भेजना है आपको पाँच जनवरी तक आपको अपना फॉर्म भेज देना है सीवी ऑनलाइन, और आपको कोई भी टी ए डी नहीं मिलेगा इंटरव्यू अटेंड करने के लिए। तो टोटल तीन वैकेंसी मैंने आपके सामने कवर करी है, तीनों वैकेंसी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तीनों में आप फॉर्म फिल कर सकते हो। बट मेरी जो बेस्ट वैकेंसी मुझे लगी वो लगी एम्स की। तो एम्स में सर्विस करना एक सेपरेट सर्विस है, एक साल का सर्विस करोगे उसके बाद आगे कॉन्ट्रैक्ट नहीं भी बढ़ेगा तो जो अदर पोस्ट आती है उसमें भी आपका सिलेक्शन हो जाता है। इंटरनली काफ़ी प्रोजेक्ट आते हैं जो पता नहीं चलता कभी कभी, तो उनमें भी आपका अगर आप इंटरनल डिपार्टमेंट में काम कर रहे हो तो आपका सिलेक्शन वहाँ पर हो जाता है अंदर से ही, तो आप कंटिन्यू आपको बाहर नहीं करते, प्रोजेक्ट के थ्रू आगे बढ़ते रहते हो, कभी रेगुलर आए तो आप रेगुलर भी हो जाते हैं। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है एम्स में काम करने की, एम्स न्यू दिल्ली में। तो इन सभी के लिंक मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जाओ और आज ही अप्लाई करो जल्दी से। काफ़ी अच्छी पोजीशन है, नंबर ऑफ पोजीशन भी काफ़ी ज़्यादा है और आपको अप्लाई भी इसमें करना चाहिए, ठीक है। बाकी कोई भी क्वेरी होगी आप मुझसे कमेंट में पूछ लेना। बाकी वीडियो को लाइक करो, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत इंपॉर्टेंट है, दोस्तों तक शेयर करो चैनल को। बाकी जल्द मिलता है अगली वीडियो, तब तक के लिए थैंक यू।